हेलो स्टूडेंट्स, मैं बीपी सिंह आज आपके लिए CENTRE OF GRAVITY का लेक्चर नंबर एट लेके आया हूं। सेवन लेक्चर में मैंने CENTRE OF GRAVITY आर्क पे बताई थी और दो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल दिए थे। आज भी मैं कोशिश करूंगा कि सेंटर ऑफ एरिया बताया जाए और उस पर भी कम से कम दो एग्जाम्पल दिए जाएं। वैसे आप अगर सीजी के लेक्चर वन टू थ्री देखेंगे तो मैंने वहां ये आर्टिकल भी डिफाइन किए हैं। अब तो मैं केवल फॉर्मूला लिखूंगा और आपको प्रूफ करके दिखाऊंगा एग्जाम्पल। पूरी कोशिश करूंगा कि एक एक पॉइंट आपकी समझ में आए। तो चलिए आज हम दो क्वेश्चन कम से कम करेंगे एरिया पर। चलिए, centroid of a plane area, of a plane area, इसके मैं फॉर्मूला लिखे देता हूं पहले, लेकिन ये डिफाइंड विद फिगर के मैंने लेक्चर टू या थ्री में बताया है, क्योंकि लेक्चर वन में मैंने आर्क बताई है, लेक्चर टू में भी आर्क होगी तो लेक्चर थ्री में एरिया होगा, और लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। चलिए, तो y बराबर अगर fx हो और कर्व हो कहां, एट x axis पर, तो ऐसी कंडीशन में आप x बार कैसे निकालेंगे? तो लिमिट ये मैंने अपनी तरफ से लिखी है a से लेकर b, x into elementary area होता है यहां y dx upon limit a से लेकर b elementary area y dx। अगर यहां y बार निकालना होता आपको तो वो फॉर्मूला क्या है? तो y बार का फॉर्मूला होता है लिमिट a से लेकर b, लिमिट तो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग अलग आएंगी, यहां जो कि त्यों x की जगह पे सिर्फ हाफ हाइट हो जाएगी y की ऐसे, और into y dx elementary area यही रहेगा, अपॉन a से लेकर b y dx। हमने यहां क्या देखा, अगर x axis पे लेते हैं तो उसकी जो लेंथ है वो पूरी मानी जाती है, क्योंकि सीजी में मिडिल पे बनाऊंगा, अगर y axis के लिए तो यहां कितनी हाइट हो जाएगी y upon two, और ये आपका एलिमेंट्री एरिया है, ठीक है। आइए, अगर यही कर्व y बराबर fx और कर्व रखी होती एट y axis पर, या इसको ऐसे भी लिख सकते हो आप इस प्रकार भी x इक्वल एफ वाई। बस मेन चीज ये होती है कि कर्व अगर y axis पे हो तो यहां x बार कैसे होगा, ये x बार माना जाएगा। यहां लिमिट थोड़ी चेंज कर दो, c से लेकर d कर दो, यहां y लिख रही है आपको लिखना है x अपॉन टू, यहां y dx की जगह पे लिखना है x dy upon limit c से लेकर d x dy। और y बार आप कैसे लिखेंगे, इसको लिखेंगे y बार में लिमिट c से लेकर d, यहां तो y हो जाएगा और यह बन जाएगा x dy upon integration c से लेकर d x dy। बस आपको यह याद रखना है, इसमें जब ये x बार है तो यहां ये y बार हो जाएगा और y बार है तो यहां ये x बार हो जाएगा। तो यहां तक आप क्लियर समझ गए होंगे। वैसे मैंने विद डायग्राम के ये प्रूफ कराया है, आप देख लीजिए, वहां भी क्वेश्चन मिलेंगे और यहां भी क्वेश्चन मिलेंगे। अब यही क्वेश्चन पोलर फॉर्म में हो तब हम कैसे निकालेंगे वॉल्यूम? ये तो कार्टेशियन फॉर्म में है, अगर पोलर फॉर्म में होता तो, पोलर फॉर्म का मतलब है अगर r इक्वल एफ थीटा हो तो ऐसी कंडीशन पे आप एक्स बार कैसे निकालेंगे, यही लिख देता हूं, यही आ जाएगा। तो two upon three limit alpha से beta R Q cos theta और डी थीटा, ये सॉल्व होके आता है अपॉन अल्फा से beta R square D theta. और वाई बार कैसे निकालेंगे, वही टू अपॉन थ्री अल्फा से बीटा, यहां आर क्यू ही रहेगा लेकिन कॉस की जगह पर साइन थीटा डी थीटा, इधर अल्फा से beta R square D theta. तो अगर पोलर फॉर्म में क्वेश्चन होगा तो एक्स बार ये होगा और वाई बार ये होगा। कार्टेशियन फॉर्म में होंगे तो ये फॉर्मूला होंगे। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी एमसीक्यू के लिए ये मालूम होने चाहिए। और सब्जेक्टिव पेपर है तो मैं सब्जेक्टिव क्वेश्चन करा ही रहा हूं आपके लिए। तो चलिए पहला क्वेश्चन मैंने एक लिख लिया है, find the CG of the sector of a circle subtending an angle 2 alpha at the centre of the circle. यानी सीजी ऑफ ए सेक्टर पूछा है, ऑफ ए सर्किल। तो सेक्टर मींस एक टुकड़ा और सर्किल का हम एरिया ही निकाल सकते हैं। तो आपको क्वेश्चन पढ़ के यह भी पहचानना होगा कि इसमें आर्क पूछी है या एरिया पूछा है। तो इसमें क्या है, सेक्टर है, तो स्वाभाविक है एरिया निकालेंगे। तो जो CENTRE OF GRAVITY निकलेगी वो एरिया के अकॉर्डिंग निकलेगी। तो पहले इसका एक छोटा सा फिगर बना लेते हैं। अगर मैं एक सर्किल बनाता हूं यहां पर, और ये मैंने एक छोटा सा पार्ट बना लिया, इसका सेक्टर बनाएंगे सर्किल का, और सेंटर से एंगल ये टू अल्फा एंगल है। इसका मतलब इधर जो एंगल होगा वो माइनस अल्फा होगा और इधर जो एंगल होगा वो प्लस अल्फा होगा। ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है, यहां ओ, और रेडियस इसकी कितनी है ए। अब हमने यहां क्या सीखा कि जो मैंने ये कर्व बनाई है ये सिमेट्रिकल अबाउट एक्स एक्सिस है। तो मैंने बताया था यहां वाई बार जीरो होगा, तो मैं लिखे देता हूं curve is symmetrical about x axis, इसीलिए वाई बार होगा जीरो। तो वाई बार तो हमें फ्री में मिल गया। अब जब हम एरिया निकालते तो इस पूरे का नहीं एरिया निकलता, हम कोई स्ट्रिप काटेंगे छोटी सी। तो मैं यहां एक स्ट्रिप काट रहा हूं, ये एंगल थीटा, तो ये हो जाएगा डी थीटा। ये स्ट्रिप पी क्यू, जो ये स्ट्रिप कटेगी वो कितनी होगी, डी आर होगी। जैसे कि R D theta D R अगर एरिया निकालें, और यहीं से निकलता है जी एक्स बार वाई बार, ये मैंने मान लिया जी। क्लियर। अब यहां पर हम पोलर फॉर्म में निकालेंगे तो जल्दी निकल जाएगा, क्योंकि पोलर फॉर्म में x equal r cos theta, y equal r sine theta, x square plus y square equal to r square. अगर r बराबर a रख दिया जाए रेडियस तो सर्किल ये मिल जाएगा। तो क्यों ना मैं पोलर फॉर्म लगा दूं। तो y बार तो यहां जीरो हो गया ये वाला, तो अब सिर्फ x बार बचा है, इसी फॉर्मूला को लगाते हैं। Now एक्स बार होता है two upon three minus alpha से plus alpha r cube cos theta d theta upon minus alpha से plus alpha r square d theta, ये वाला। अब यहां मैंने देखा रेडियस कितनी है, ए है, क्या है, ए है, इसका मतलब मैं आर की जगह पर ए रख सकता हूं। तो यहां two upon three minus alpha से plus alpha a cube cos theta d theta upon minus alpha से plus alpha a square d theta. इस ए स्क्वायर से ये पावर खत्म हो गई, ए बचा, इसको यहां ले आइए टू ए अपॉन थ्री, यहां केवल साइन कॉस थीटा रह गया ऐसे, और डी थीटा अपॉन यहां सिर्फ डी थीटा रह गया, माइनस अल्फा से प्लस अल्फा डी थीटा। आइए आगे इंटीग्रेशन कर देते हैं, टू ए अपॉन थ्री, यहां sine theta limit minus alpha से प्लस अल्फा, यहां थीटा माइनस अल्फा से प्लस अल्फा। आइए इसे खोलते हैं तो two a upon three, alpha रखोगे तो यहां sine alpha minus minus alpha रखोगे तो प्लस के साइन अल्फा, यहां अल्फा रखोगे अल्फा प्लस माइनस अल्फा रखोगे तो प्लस अल्फा। यही बढ़ा लेते हैं टू ए अपॉन थ्री, एक और एक दो, two sine alpha upon two alpha, इस टू से टू कट गया, इसका मतलब two a sine alpha upon alpha, ये इसकी सीजी हो गई ओजी, ये CENTRE OF GRAVITY हो गई एरिया के अकॉर्डिंग। एक पर्टिकुलर केस लगा दूं इसमें, मैं कह रहा हूं यदि alpha equal pi by two हो तब इधर पाई बाई टू और नीचे माइनस पाई बाई टू हो जाएगा, यही तो होगा। तो मैं यहां लिखे देता हूं if alpha equal pi by two हो तो ये एक्स बार कितना होगा। यहां पाई बाई टू रखोगे तो केवल टू ए बचेगा क्योंकि इसका मान वन, यहां पाई अपॉन टू, तो एक्स बार हो गया टू ऊपर गया फोर ए अपॉन पाई, और वाई बार यहां कितना हो गया जीरो। ये भी आपका क्या हो गया एक्स बार। ये इस क्वेश्चन का आंसर है। ये कोई मैंने एक पर्टिकुलर केस रख के इसकी वैल्यू निकाल दी। अगर वो सबटेंडिंग एन एंगल सेंटर से अल्फा न कहता तो सीजी वास्तव में ये होती है एरिया के लिए फोर ए अपॉन पाई, और वाई बार क्या होता है जीरो होता है। तो ये क्वेश्चन आपको कैसा लगा एक छोटा सा कमेंट करना और आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। चलिए तो एग्जाम्पल नंबर टू देखते हैं, हंड्रेड परसेंट इंपॉर्टेंट और हर राइटर की बुक में मिलेगा। इसको हम सिसॉइड भी कहते हैं। चलिए पहले पढ़ते हैं। Find the centre of gravity of the area, तो क्लियर इसने एरिया लिख दिया यहां तो, including between the curve y square bracket में two a minus x equal to x cube, इसे हम सिसॉइड कहते हैं। मैंने ट्रेस ऑफ जो कर्व वाला टॉपिक है वहां ये डिफाइन किया है और इसका जो डायग्राम है वो लगभग धनुष जैसा बनता है। ठीक है, आइए तो सबसे पहले हम इसे लिख कैसे सकते हैं वो देखिए, यहां से सॉल्व करना है।
यहां से अगर मैं वाई स्क्वायर की वैल्यू निकालूं तो ये x cube upon two a minus x हो गया। दिस इंप्लाइज अगर y की वैल्यू निकाली जाए तो यहां से x मिल जाएगा और एक x भीतर ही रहेगा टू ए माइनस एक्स। अगर x बराबर टू ए रख दूं तो two a minus two a zero, zero की इसमें डिवाइड करोगे तो इंफिनिटी आएगा। क्या आएगा? इंफिनिटी। यदि यहां पर x इक्वल जीरो रखें तो y की वैल्यू जीरो और x इक्वल टू ए पर पहुंचाएं तो y equal plus minus infinity बनेगा। आइए अब इसकी फिगर बना लें, लिमिट भी समझाऊंगा। इस प्रकार लगभग इसकी फिगर बनेगी। यहां x की वैल्यू जीरो और y की जीरो है। x बराबर अगर यहां टू ए पहुंच जाता है तो y की वैल्यू क्या होती है? माइनस इंफिनिटी से लेकर प्लस इंफिनिटी, और y का मान इस पर क्या होगा? यहां जीरो होगा। ठीक है, ये x एक्सिस है, ये y एक्सिस है, कर्व x एक्सिस के दोनों ओर बन रही है, इसका मतलब curve is symmetrical about x axis, तो यहां y बार जीरो होगा। ऐसी बातें आप कभी मत भूलना। तो मैं लिखे देता हूं, since curve is symmetrical about, about लिख रहा ना दिखाई दे रहा हो एक्स एक्सिस, इसीलिए y बार यहां क्या होगा? जीरो होगा। एक्स बार क्या होगा? वही फॉर्मूला, लिमिट तो यहां जीरो से लेकर टू ए हो गई। फॉर्मूला x इंटू वाई कैसे निकालेंगे? यहां अगर एक स्ट्रिप काट लेते हैं तो y और y कितना हो गया? Two y elementary area into इसकी मोटाई कितनी है? dx, मैंने dx कर दिया। ऐसे ही आप यहां करेंगे, ये जीरो से टू ए है, लिमिट जीरो से two a two y d x, two से ये टू कट जाएगा, बात वही आएगी x y d x upon y d x, क्योंकि जब यहां निकालेंगे तो हाइट ऊपर भी वाई नीचे वाई तो कितनी हो जाती? टू वाई। आप मत लिखो टू तो वैसे भी कट जाता, डायरेक्ट फॉर्मूला मालूम होना चाहिए x y d x upon y d x. अब वाई की वैल्यू हमने ये निकाल ली, ये रखनी है और इंटीग्रेशन करना है। चलिए यहां पर मैं देखता हूं एक्स बार यहीं से शायद हो जाएगा इसका इंटीग्रल, लिमिट जीरो से लेकर टू ए एक्स, वाई की वैल्यू ये रही तो यहां कर देता हूं मैं एक्स स्क्वायर अंडर रूट के अंदर x upon two a minus x और डी एक्स। लिमिट जीरो से लेकर टू ए, वाई की वैल्यू ये रही एक्स अंडर रूट के अंदर x upon two a minus x और डी एक्स।
अब इसको सॉल्व करना है। वैसे तो आप ट्वेल्थ में सीख गए होंगे, इस कॉफिशिएंट को साथ लेना है और यहां अंडर रूट लगा हुआ है और माइनस का साइन है। जब यहां माइनस का साइन है तो x इक्वल साइन या कॉस मानेंगे, टू ए साथ में लेंगे जो कॉफिशिएंट होता है जो कॉमन आ जाए, अंडर रूट है तो इसीलिए आपको साइन स्क्वायर लेना होगा या कॉस स्क्वायर। तो क्या मानेंगे, मान लीजिए यही लिखे देता हूं, let x equal two a sine square theta, तो dx इक्वल क्या हुआ, फोर ए साइन थीटा का कॉस थीटा और थीटा का डी थीटा। अब बात आती है लिमिट की, क्योंकि x से फंक्शन किसमें कन्वर्ट हो रहा है, थीटा में, तो स्वाभाविक है लिमिट चेंज होंगी। चलिए यहां चलते हैं, लिमिट अगर थीटा की जगह पर जी एक्स की जगह पर जीरो रख दो तो थीटा का मान जीरो हो जाएगा, क्योंकि साइन जीरो की वैल्यू जीरो होती है। अगर यहां टू ए रख दिया जाए ये, तो टू ए से टू ए वन, और वन साइन में किसकी वैल्यू होती है, पाई बाई टू की। अब इस पे आइए, एक्स स्क्वायर करेंगे तो यहां फोर ए स्क्वायर साइन की power four theta, under root लगाइए, अंदर रखेंगे two a sine square theta, यहां two a minus two a sine square theta, dx की जगह पे हो गया four a sine theta cos theta और डी थीटा। यहां तक कोई परेशानी नहीं हुई होगी, ठीक है। चलिए नीचे रखते हैं, लिमिट वही आएंगी जीरो से लेकर पाई बाई टू, इसकी जगह पे आप रखेंगे two a sine square theta, under root की जगह पर two a sine square theta upon two a minus two a sine square theta, और यहां four a sine theta cos theta और डी थीटा। क्लियर? बस कॉमन लेना है। चलिए लिमिट जीरो से पाई बाई टू, पहले तो काट दीजिए, इस फोर ए से ये फोर ए कट गया और इससे ये कै बार कट गया पता है, एक ए बचा और यहां से ये टू बचा, तो टू ए बाहर आ गया, ये पूरा पार्ट कट गया, ये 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 ये, यहां रह गया साइन फोर थीटा। चलिए अभी इधर ही लिख लीजिए, अंडर रूट के अंदर ऊपर है two a sine square theta, इसमें से टू ए अगर कॉमन ले लेते हैं तो क्या बचेगा, one minus sine square theta, उसे मैं लिख सकता हूं कॉस स्क्वायर थीटा, और यहां क्या रह गया था, केवल साइन थीटा कॉस थीटा और डी थीटा। नीचे देखिए क्या रह गया, लिमिट जीरो से पाई बाई टू, यहां साइन स्क्वायर थीटा और two a sine square theta, और ये हल होके वही आएगा two a cos square theta, और यहां साइन थीटा कॉस थीटा और डी थीटा। अब जो कॉमन है फिर काट दीजिए, देखिए इस टू ए से टू ए कट गया, यहां लिख रहा हूं एक्स बार लिमिट जीरो से पाई बाई टू, साइन की पावर चार और एक पांच थीटा, बाहर निकलेगा sine theta upon cos theta. अभी यहां एक कॉस थीटा बता था वो यहां लिख दिया डी थीटा। ऐसे ही नीचे ले लीजिए जीरो से पाई बाई टू, साइन की पावर एक और दो तीन थीटा, इस टू ए से टू ए कॉमन, बाहर अंडर रूट से निकला sine theta upon cos theta, यहां कॉस थीटा रह गया था वो मैंने यहां लिख दिया और डी थीटा। इस कॉस से कॉस कट गया, इस कॉस से कॉस, अभी हमारा यहां टू ए बचा था वो टू ए मैंने यहां लिख दिया। तो टू ए लिमिट जीरो से पाई बाई टू, साइन की पावर सिक्स थीटा बचा डी थीटा, और यहां साइन की पावर कितना बचा फोर थीटा और डी थीटा। अब मैंने पहले लेक्चर में वालिज फॉर्मूला बताया था, लेकिन मैं हर बार दोबारा लिख देता हूं। चलिए यहां दिखाई देगा आपको जरूर, लिमिट जीरो से पाई बाई टू होनी चाहिए, साइन हो या कॉस इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। यहां साइन लिखा हो या कॉस इससे मतलब नहीं है। लिमिट जीरो से पाई बाई टू और पावर एन की जगह पे कुछ भी हो, तो कैसे खोलते हैं इसे, n minus one upon n, n minus three upon n minus two, n minus five upon n minus four, ऐसे ही। अगर एक बटे दो आए तो आप साथ में लिखेंगे पाई बाई टू। ऐसा कब होता है? जब एन इक्वल इवन हो। आप कहेंगे अगर एन इक्वल ऑड हो तो इसी के आगे आप लिखेंगे अगर ऑड हो तो आएगा दो बटे तीन इंटू वन, इसके आगे है जगह नहीं है। और ये कब होता है? जब एन इक्वल ऑड हो। अब यहां रख के देखिए आप टू ए, यहां सिक्स रखेंगे तो फाइव अपॉन सिक्स, यहां रखेंगे तो थ्री अपॉन फोर, यहां रखेंगे एक बटे दो, एक बटे दो के बाद तुरंत तुम्हें क्या लिखना होगा पाई बाई टू, और कब देख लो एन इवन है। नीचे अगर यहां चार रखेंगे तो तीन बटे चार, फिर यहां रखेंगे तो एक बटे दो और पाई बाई टू। ये तीन बटे चार से तीन बटे चार, एक बटे दो से एक बटे दो, इससे ये, इससे ये कट गया थ्री बार, तो फाइव ए अपॉन थ्री, ये आपका हो गया एक्स बार और वाई बार हो गया आपका जीरो। तो ये क्वेश्चन कैसा लगा प्लीज एक प्यारा सा कमेंट जरूर करना, ठीक है। और हाँ, अपने फ्रेंडों को जरूर शेयर करना। अगर आपने अपने एक फ्रेंड को मेरी वीडियो शेयर कर दी तो मैं समझूंगा कि आपने मुझे दक्षिणा में कुछ ना कुछ जरूर दिया है, ठीक है। आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए।